हेलो दोस्तों स्वागे थे आप सभी का YJ Education में ये चैनल पे नए हैं तो प्ली चैनल को सब्सक्राइज जरू कर लिजीगा गरा इकन दबाले ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के मार्ड़म से जासे को जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार में पुलिस की recruitment का इंतजार भी छात्र कर रहे हैं तो कि 10 से 12,000 की वेकेंसी आने वाली है लेकिन कब तक आए ये वेकेंसी इसका कोई अभी कोई भी पोगता यहां पे अपडेट नहीं दिया गया है मैं आपको फिर से एक बार केना चाहता हूँ कि आप अपनी तयारी में लगे रहे है जीस तरीके से आप अपने तयारी प्रैक्टिस हेट लगा रहे है या आपर नोट्स बना के पड़ रहे है बिहार कॉंस्टेबल की तयारी में लगे रहे है कभी भी नोटिफिकिशन आ सक बस तयारी आपकी जारी रहने चाहिए एक अपडेट दोस्तों आया है आज सुबह ही बिहार पुलिस ड्राइबर भरती को लेकर जिया चालक बहाली को लेकर यहां पे मैं उसके बारे में थोई सी जानकारी आपको दिखलाना चाहता हूं और यह मैं एडूकेशन के एक बीडि परियोग साला के लिए चालक पदू की यहां पर रिक्रूट्मेंट ली जाएगी यानि कि इन तीनों के तहत बहाली के प्रक्रिया ली जाएगी अब इस नियुक्ति को लेकर दोस्तों आपको बदा दे कि पुलिस मुक्षाले के प्रस्ताव भी मांगा गया है पिछले ही द दिया था कि यहां पे राइबर के रिक्रूट्मेंट यानि कि पदू का स्रेजन किया जाए और जल्ब से जल्ब का रोष्टर बनाया जाए यह रोष्टर तयार होगा तो उसके उपर कारवाई भी करना है जिया इसके अलाबा यही नहीं अन्य विभागों के बारे में भी प्रस्ताव मांग दिया था जहां पे इस बहले के प्रक्रिया में सामिलोंगे यहां पर बनने के लिए महिलाएं भी यहां पर अग्रसर होंगे तो उनके भी टोटल वेकिंस के बारे में अपडेट नहीं किया अभी तक खिला और CSBC को यह अपडेट दिया जाएगा कि आप यहां पर नोटिफिकिशन जारे कीजिए तो यहां पर सवाल बनता है कि कौन सी योगिता है जो कि आपको सिपाही भरती से थोड़ा सा अलग करती है यह भी मैं बताऊंगा और कब तक यह डिक्रूटमेंट जो है आपकी आ सकती है यह भी मैं बताऊंगा जिया अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो आप वीडियो को अंतर देखेगा सारी जानकारी आपको अप्डेट की जाएगी सीधे लिए चलते हैं दोस्तों इसके ऑफिशल अपडेट पे और यह जो है आप लोग यहां से चेक कर सकते हैं CSBC की तरफ से इसका नोटिफिकेशन 2019 वाला जारी किया गया था अब यहां पे एक चीज़ बदलाव है जैसे कि अगर आप बिहार कॉंस्टिवल का रिकूट्मेंट देखते होंगे जहां पे आपको रिकूट्मेंट निकाली जाती है तो एज क्रेटेरिया को लेकर वहां प पाइबर बने तो आपके पास उम्र सीमा जो है यह निवनितम 20 साल की होनी चाहिए और मैक्सिमाम 25 साल यानि कि 25 साल से उपर के चात्रे हैं तो आप आवेदर नहीं कर सकते हैं जेनरल कर्टेगरी में अब्यारतियों की उम्र सीमा उनके 10 वी बोड के आधार पे ही जाची जाएगी यानि की कल्कुलेट की जाएगी जो भी उस पर मेंसन रहाएगा लेकिन यह ध्यान रखेगा आपका जो नियुन्तम इस क्रेटेरिया 20 साल होना चाहिए और मैक्सिमम 25 साल होना चाहिए OBC में है तो 2 साल का रिलेक्शन यहाँ पर पुरुसों को मिलेगा और अगर आप पिछड़ा वर्ग से और अत्यांत पिछड़ा वर्ग से आती हैं और महिला समवर्ग में है तो आपको 3 साल का छूट यहाँ पर मिलेगा यानि की 28 साल तक आप फॉम बर जटे लेकिन इनका तो यह उम्र सीमा जो है निरुनतम वाला वह 20 साल ही रखा गया है तो कि देखे ड्राइबर बनना आपको थोड़ा सव एक्स्पिरियंस यहाँ पर चाहिए होगा तो यह जो है एज क्रिटेरिया 20 साल तक का मिनिमम रखा गया है मैक्सिम अठाई साल और पूर्शों के लिए लेकर तो यह तो बदलाव है ही यहाँ पर इस क्रिटेरिया और इसके लिए जो थोड़ा सा ध्यान दिजेगा यहाँ पर पर इसके समक्ष अनिवारे होगा यानि कि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि मौल्वी में या सास्त्री में अपना डिगरी की हो रहते हैं तो वो भी 1.2 पैरा में एक बात लिखी गई थी यह मात्र वैसे ही पूरुस अभ्यारती या महिला अभ्यारती इनके पास विग्यापन के तिथी जिस भी दिन विग्यापन निकाला गया है से कम से कम एक साल पहले का हलका मोतर वहन यानिकि LMB का या फिर HMB का चलाने का शक्षम पताद पूरी आपके पास तुर्के थूज्टर होना चाहिए कि आप जो है यहां पर ट्राइबरिंग करते हैं चलाते हैं गारी या हलका मोटर वहन चलाते हैं तो यह अपडेट दिया गया है दोस्तों यहां से तो दो चीज़े आपने कॉंस्टेबल से रिक्रूटमेंट को देख दोस्तों देख सकते हैं यहां पर जो इनके फिजिकल एफेसेंसी को देखकर तो यहां पर देखेगा यह अपडेट जिया गया है इनके आकार को लेकर जहां सारी मापड़न को लेकर मिद्वारों के लिए निम्तम उचाई जो है यह आपके हाइट जो है 165 सेंटीमेटर होन पूर्षू में है तो एप 160 सेंटीमेटर तक आविदन कर सकते हैं अनुसुची जाती जन जाती से हैं पूरुस वर्ग में आते हैं 360 सेंटीमेटर तक भी आप यहां पर यहां पर योग ब्यारती हो गया और बाकि जो महिलाएं हैं उनके लिए भी अपडेट है मैं आपको द सीना का मेजरमेंट सेों के लिए होता यहां पर बिना पुलाएं एक कियसी और खुला कर आपका test measurement किया जाएगा भारते मुल्के गुर्खा है तो भी ये same criteria यहाँ पर आपको रखा गया है जो की SST के लिए रखा जाता है category में छात्रों को अब आगे चलते हैं दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर महिला उमिद्वार जो भी है उनके लिए अहरता है जो भी जागू है वो ध्यान रखेगा सिर्फ यहाँ पर उनके weight को लेकर लागू किया जाता है कम से कम उनका जो है age criteria 48 kg होना अनिवारिया है ठीकिए उसे कम हुआ तो आप यहाँ पर disqualify हो जाईएगा ठीकिए ज्यान रखेगा आगे चलते हैं मित्रों यहाँ पर नियुक्ति की प्रक्रिया के उपर चर्चा करते हैं तो नियुक्ति की प्रक्रिया है यह लिकित परिक्षा के अधार पर आपका एक qualifying paper होता है जिसमें की आपको 100 प्रश्ण पूछे जाते हैं हर प्रश्ण एक number का होता है निगेटिम आती क्या नहीं होती है दो घंटे का यह परिक्षा होता है अट लिस्ट 30% लेकर आएंगे तो आपको यहां पर qualify होते हैं यहां पर लाको अभ्यारती पॉर्म बरते हैं इसलिए यहां पर cut-up जारी किया जाता है मैक्सिमुम नंबर लाने वाले छात्रों का एक cut-up scenario एक एवरेज बानके cut-up निर्धारिक किया जाता है और उसके अधार पर यहां पर qualify किया जाता है आपको चैन किया जाता है वरना आप डिस्क्वालिफाई हो सकते यहां से ओके अब यहां पर जो update है दोस्तों आपके age को लेकर मैंने बता दिया height को लेकर measurement को लेकर यह बता दिया आपके pt example लेकर बता दिया कि यहां पर negative marking नहीं होता है और यहां से दोस्तों बता दे कि 5 गुना अभ्यारतियों को select किया जाता है किसके लिए pt के लिए यानिकि physical efficiency test के लिए तो जो भी छातर यहां पर पास करते ह उनको आगे की और अग्रसर किया जाता है लिकित परिक्षा अंतिर मेगा सोची का अधार नहीं होता है और केवल सरेट दश्ता परिक्षा ही इसका qualified major decide करता है यानिकि आप qualified तब करेंगे जब आप फिजिकली fit होंगे और इस तक exam clear करेंगे आपका PT exam होता है OMR base होता है ध्य जो मिलके तो यहां पर साट मिनट का समय बिया जाता है आपको 6 मिन्ट 30 seconds का समय मिलता है यहां पर भी एक बदलाव देखने को मिलेगा सभी कोटी के महिलाओं के लिए 7 मिनट का समय इनको अपर रहता है蛇ए आप यह नहीं पर कर ने करने है है और महिलाओं को दो फिट छे इंच का यहां से आप लोग यह सारी ची चेक कीज़ेगा इसमें भी आपको बदलाओ है बिहार सिपाही से रिगाड़ें अगर देखीगा तो यह तीन फिट छे इंच का पुर्सों के लिए और दो फिट छे इंच जो है महिलाओं के लिए पाईलाओं को ब्लाट का गोला ठेकिना होता है लोग सबी चाहत्रों को मौका दिया जाता है अपने करा यानि कि तीसरा चलन आपका जियां motor वीकल में आता है, यानि कि motor वाहन चलन की समन्धी दक्षता परिश्या होती है, यहां पर एक extra हो जाता है, यहां पर driver की वेकेंसि है, तो आपसे जाच करिया जाएगा कि आपको गाड़ी चलने आती है या नहीं आती है, और यह जो है अधिक्तम अवधारित अंक यहां पे 100 नंबर का पता है यहां इसमें परफॉम्मेंस आपको दिखाना होता है और उन्हें नेमले की तरिक्ती अंक परदान किये जाते हैं तेस्टिंग ट्रैक दिया जाता है उनको यहां पर चलाने के लिए परिस्ट्रेक्शन है तो यहां पर एक ट्रैक होता है नीचे दरसाइगे चितर के अनुसार आप देख सकते हैं मैं आपको देखलाता हूं यहां से आप इसको जरूर देखें सभी खंबे यहां पर करना चाहिए तो मिदवार को यहां पर मतलब कोई भी अगर स्थीमा पर इसपर्स कर जाता है उनको अयोग घोजित कर दियाता है यह बहुत ही तफ तो नहीं होता है लेकिन जिसको गाड़ी कराने आता है वह आसानी से इसका एक्जाम जो है वो क्लियर कर लेता है अब यहां पर तीन इंच का होता है के बीट से आपको गाड़ी रिकालना होगा पी यह सारी टेस्टिंग होगी जिसमें कि आपको यहां पर क्वालिफाई करना होगा और आप अगर क्वालिफाई होते हैं फिर आपका डॉक्मेंटेशन होगा ठीप चलाने की च्छमता की जाच होई आ अबको मैं अफ्डेट करना एक मिनिट में अगर आप तीन डीयर हंना परिवर्तन करते हैं तो 2 शर्म मिलता है एक मिनिट में अधिक्तम लेकिन पांच से लगाए तो आप तीन मिनिट यहाँ पे आपको मिलते हैं दोस्तों मैं आपको और फुरा सा देखाना चाहूंगा यह देखिए कार चलाने का जो अपडेट है एक मिनेट में तीन ऀर और 20 अंक मिल जाएंगी एक मिनेट में 5 गिए लगाते हैं तो फॉस्थ तो बारांग और दो मिनिट तक लगाते हैं तो यहां पर डिस्क्वालिफाई होते हैं तो यह अप्डेट है फिर उसके बाद आपको जो चितर है यहां पर कुछ इस तरह से बनाना होगा गारी चलाकर प्रीके इस तरीख से इस तरीके से इसमें चार रहां मिलेगा तभी गियर बदलकर बीना गियर अवाज के गाड़ी चलनाना है उसमें गाड़ी को पीछे चलाते हैं याने कि उल्टा चलेंगे आप इदर से उल्टा है ना उल्टा तो यह आठ अंक आपको यहां से और मिल जाएगा यहां से भी आप सभी को यहां से मिल सकते हैं दोस्तों ठीक है अब यहां पे अगर मैं बात कर लेता हूँ जुस्रा जोकी खंड है उमिद्वारों को वहां चलाने की घ्याण से जो अपडेट मिलता है यहां पे जो की जाच है तो परशत के द्वारा गढ़ित समीती के द्वारा मोटर यान अधिनियम के द्वारा इसको नियामली के तहत यहाँ पे 20 प्रश्ण मौकिक भी पूछे जाते हैं और 20 अंक भी यहाँ पे आपको सीधे मिल सकते हैं यहां से भी आपको मिलेंगे तो यहां से भी आपको मिलेंगे तो यह जो जाच है दोस्तों कॉस लेकर अंगर तक का जो जाच लिखा गया है इसमें अंक प्राप्त नहीं करने वाले अभ्यार्चों को असफल भूसित कर दिया जाता है और इसी के अधार पे फिर आपका जो है अंति मेधा सुची बनता है इसमें की छात्र यहां पे सेलेक्ट होते हैं वाहान चलग दश्ता परिक्षा के अंगों को जो है तो यहां पर 0.7 से 5 से यहां से मल्टिप्लाई कर देंगे तो यह जो है आपका 71.25 है अंक बना संवीदा नियोजन अवधी के लिए अधिक मानता जो है 25 है यह भी 25 जोड़े जाएंगे तो 96.25 आपको यहां पर मिलते हैं दोस्तों तो यह आपका अंक बनता है इसके अधार और जीप चलाने की जो है उसका भी अंक यहां पर आपको जोड़ा जाएगा और दस्वी कक्षा के अधार पर आपका एज कैल्कुलेट किया जाएगा अंती मेधा सुची अनुची जाती जन जाती के अभ्यात्यों के लिए भी 33 परसेंट का रेशन जो दिया गया है उसमें पुर्जों के बारे पूछा जाता है उसका एक फोटा से इंटर्व्यू भी होता है तो वहां पर चाहतर गवरा जाते हैं और गलत आंसर दर बैठते हैं तो वहां से डिस्वालिफाई भी बहुत होते हैं यह सारी चीजों की जानकारी आपको रखनी पड़ेगी अगर आप सकती हैं पिछली बार संथरा सो की वेकेंसी आई हुई थी इस बार ही हो सकता है कि हजार से लेकरं 15 सम्रुम नाया है है तो अभी के लिए इस विडियो में इतना ही मिलेंगे आपसे अगले विडियो में तक के लिएा झाले कि पुलाएंगे ले रिटा है रिए साजर को तो प्सको नहीं।